अलो फ्रेंड्स आप सब कैसे हैं उमीद है आप सब अच्छे होंगे आज हम इस वीडियो में बात करेंगे सैमसंग A21s की FRP कैसे रिमूव करेंगे आज़े इस वीडियो में देखते हैं अग अबव Holz कड्डेंड व्दो अर्ख र unnaturalप法 अब उते हैं हुम करेंद Yogian और कर दो थकाे कर दो ड्र। crude कर्याता है एन में र। कर दो प्रेंडे को साथ ते कर द। स्व्डर करनाетр स्वर्पश्य। अच्य। quiz ये थ blue यू सिर्क ट कर द। ए से क्मिक थीए। लाइक करना लाइक करना लाइक करना आपको एक सिम कर चाहिए जिस सिम के अंदर पी लोक लगा हूँ तब ही आप इस प्रोस्य से एफ आर पी बाइपास कर सकते हैं सिम लगाते ही वाइस बटन पे टाप करते रहें आपको जब तक नीचे रिगारिंग सोन नहीं होती तब तक आपको नोटिपिकेशन या सेटिंग पे क्लिक करते रहना है करते हैं करते हैं अब आप ब्ल्यूटूथ आउन कर लो आपको एक ब्ल्यूटूथ चाहिए तब ही आप इस प्रोसेश से एफ आर पी वाइपास कर सकते हैं कनेक्ट हो गया आपको ब्ल्यूटूथ को तीन बर प्रेस करना है क् Cathाग मैं आप हूप गया ओी वाग्नाप आपको तीन यापको प्रेस्ट गया है लोग्ए दुटूट रेस् AH व rooftop सैसे से लिए अपишीक baru को Unis टाइप करें गूगल टाइप गलक्सी स्टोर अपडेट कर लें अपडेप गलक्सी स्टोर ब्ल्यूटूट को फिर से तीन बार प्रेस करें ब्ल्यूट को फिर स्टोर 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 विष्छ स्टोर टाइट गलक्सी इस्टोर यहां पे आपको स्क्रीन लॉग टाइप करना है सेटिंग और उपर से तीन नमबर राई आप पेटर्ण लगालो यह पीन लगालो यह पासवोड लगालो हो गया आप डैक आजाओ यह रिस्टार्ट कर लो आप जिस्टीप इस्टीप यह चसे प्लीपिप लॉग लॉगो रगा एपनो लॉगो यह स्कीप यह स्कीप मेरा फोन एफ रपी बाइबास हो गया सामसंग का कोई भी फोन हो एड़ टैन वो आप इसी प्रोसे से एफ रपी बैपास कर सकते हैं रिद करता हूँ आपको यह वीडियो काफी ज़्यादा पसंद होगा तो इस वीडियो को ज़्यादा शेयर करें लाइक करें कमेंट करें पसक्षिछ बड़ैबड़ कर दो